Welcome to the House of Entertainment वियर्स कुछ पाकिस्तानी ड्रामाज ऐसे हैं जिन्हें चाहकर भी आप भूल नहीं पाएंगे ऐसे टॉक टेन एवरग्रीन ड्रामाज कौन से हैं हम आपको आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और आने वाली वीडियो अपडेट्स के लिए बल के आईकोन को क्लिक कीजिए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो ड्रामा सीरियल खानी वियर्स ड्रामा सीरियल खानी एक ट्राजडी लव स्टोरी थी जिसे असमा नबील ने लिखा और अंजम शहजाद ने डारेक्ट किया था इस ट्रामा सीरिल की 31 एपेसोद थी इसे 6 नवंबर 2017 से लेकर 2 जुलाई 2018 तक ऑनियर किया गया मगर लोग आज भी इस ट्रामे के फैन है और ऐसे मजीब ड्रामास देखना चाहते है इस ट्रामा सीरिल में कहानी है खानी की और मीर हादी की खानी जिसका तालुक एक गरीब घराने से था और फिरोज खान जो मीर हादी का किरदार अदा कर रहे ही एक ऐसे लड़के का केरेक्टर था जिसे अपनी दौलत पर बेहद नास था और वो इनसानों को इनसान नहीं समझता इस ट्रामे की दीगर कास्ट में शामिल है महमूद अस्दम, समन अंसारी, मलक इमाद, सलमा हसन और दीगर अधाकर ड्रामा सीरियल बशर मुमिन वीवर्स ड्रामा सीरियल बशर मुमिन एक रुमांटिक और थ्रिलिंग ड्रामा था पाकिस्तान का सबसे हाई बजट ड्रामा होने का एजास भी ड्रामा सीरियल बशेर मुमिन को हासल था इस ड्रामे का स्क्रिप्ट जंजबील आसिम शाह ने लिखा था जबके ये ड्रामा सर्फ वर सर्फ 32 एपिसोद पर मुश्तमिल था इस ड्रामे को देखकर यकिनन आप इस कास्ट को मिस करेंगे क्योंके ऐसी कास्ट आपको किसी दूसरे ड्रामे में नहीं देखने को मिलेगी इस ड्रामे की मरकजी कास्ट में शामिल है वियर्स इस्ट्रामे की कहानी एक ऐसे शक्स के गिर्द गूंगती है जो कहता है कि महबत और जंग में सब जाइस है तब ही वो महबत भी जंग समझ कर करता है और अपनी महबूबा को पाने के लिए हर हद पार कर देता है मगर इसका अंजाम भी अच्छा नहीं होता ड्रामा सीरियल हमसफर आप मेंसे शायद ही कोई ऐसा हो जो ड्रामा सीरियल हमसफर को भूला सके हमसफर जिसकी डबिंग अरबी में रफीकल रूह के नाम से की गई थी काफी जादा मकबूल हुआ था ये मिडल इस्ट के इलावा इंडिया में भी काफी जादा देखा गया इस रूमैंटिक ड्रामा सीरियल को लिखा था फरहत इश्तियाक ने और ड्रामे को डारेक्ट किया था सरमत सुल्तान खोसट ने इस ड्रामे की 23 एपिसोद थी हम टीवी ने ये ड्रामा साल 2012 और 2011 में आन एर किया था मगर इस ड्रामे की काम्याबी की गूंज अभी तक खत्म नहीं हुई ड्रामे की कहानी में लिमिटेट सी स्टार कास्ट थी आप देखेंगे के एक शक्स अपनी बीवी के साथ मुखलिस हो भी तो उसके घर वाले उसे रहने नहीं देते बलके कोई न कोई ऐसा काम कर जाते हैं कि दोनों में अलेदगी हो जाती है ड्रामा सीरियल सुनो चंदा पाकिस्तान में सीजन वाइस ड्रामास कम ही बनते हैं और अगर बने भी तो शायद इतने मकबूल नहीं होते जितनी मकबूलियत और प्यार ड्रामा सीरियल सुनो चंदा को मिला था ड्रामा सीरियल सुनो चंदा साइमा अकरम जोहदरी ने लिखा था इस ड्रामे को एहसन तालिश ने डारेक्ट किया था जबके हम टीवी का ये ड्रामा हर बार रमजान में आन एर किया जाता है इस ड्रामा सीरिल की स्टार कास्ट में सबसे पहले मशूर हुई थी इकरा अजीज, फरहान सेद, नबील सुपेरी जबके नादिया अफगन का करदार भी लोगों को बेहत पसंद आया इसके इलावा मशाल खान, समीना एहमद, फरह शा, सुहिल समीर, मिन्जावकास, अली सफीना, तारा महमूद, अद्नान शाह टीपू और मुहमद एहमद भी ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल थे पहले सीजन में इस ड्रामा सीरियल की तक्रीबन साथ एपिसोड थी, फिर धीरे धीरे इस ड्रामा को आके बढ़ाया गया और लोगों की पसंदीद की भड़ती ही गई या सस्पेंस को निकाल ही दे क्योंकि आपको पता होगा कि अगली एपिसोड में क्या होगा मगर फिर भी आप ये ड्रामा देखने से खुद को रोक नहीं पाएंगे ये ड्रामा सीरियल खलील रह्मान कमर की तहरीर था ड्रामे के डायलॉग्स इतने सबरतस थे कि लोग इस ड्रामे को आज तक भूल नहीं पाए बलके ड्रामे के डायलोग्स काफी मकबूल हुए और उन पर मीम्स का एक सिलसला शुरू हो गया था जो कि ड्रामे के ऑनियर होने के बाद तकरिवन एक साल तक चलता रहा ड्रामा मेरे पास तुम हो 23 एपिसोड पर मुश्टमिल था इस ड्रामा सीरिल को आगस 2019 में ऑनियर किया गया था साल 2020 के इक्तिताम में ये ड्रामा खत्म हो गया मगर अपनी मकबूलित अपने पीछे ही छोड़ गया जो कि भरती ही जा रही है ड्रामा मेरे पास तुम हो की स्टार कास्ट में शामिल है हमायू साइद, आईजा खान, अतनान सिद्धी, हिरा मानी, हिना जावेद, मुहम्मद एहमद, फुरकान कुरेशी और रहमत अजमल ड्रामा सीरियल उडारी कुछ ड्रामाantine को तनकीद और कुछ ड्रामाज को अच्छे अलफा़ में याद रखा जाता है ड्रामा सीरियल उडारी पर तनकीद भी बेहध हुई मगर इस ड्रामा को एवोर्ड भी काफी जादा मिले यह ड्रामा 25 ऐपिसोट पर मुश्तमल एक सीरियल था जिसे हम टीवी ने साल 2018 में आनियर किया था इस डामे को फरहत इश्टियाक ने लिखा था जबके ड्रामा मुहम्मद इहतिशामत दीन की हिदायात में बना था इस डामे की स्टारकास्ट में शामिल है सामिया मुम्ताज जो एक बेवा का किरदार अदा कर रही है बुशरा अनसारी जिनका रोल ड्रामे में एक खासा इंपॉर्टन है और आप इन्हें सराइकी बूलते हुए देखेंगे तो यकिनां काफी इंजॉय करेंगे एसन खान, उर्वा हुसेन, फर्हान सईद, हिनल ताफ, लेला सुबैरी, मलिक जफर और दीगर अदाकार भी ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल हैं ड्रामा सीरियल बे शरम विवर्ज ड्रामा सीरियल बे शरम 24 एपिसोड पर मुश्टमिल था इस ड्रामा सीरियल को आज तक इस दिये याद रखा गया कि इसके बाद ये जोड़ी कभी किसी ड्रामे में देखने को नहीं मिली ड्रामा बे शरम सर्वत नजीन ने लिखा फारूक रिन ने डारेक्ट किया था ड्रामे की जोड़ी में मौजूद अदाकार दोनों ही इंडुस्ट्री में काफी जादा मकबूल है इसे हुमाईू सईद ने परड्यूस किया था यार वाई डिजिटल से के ड्रामा सीरियल साल 2016 में ऑन एर हुआ बेशरम की कहानी एक सियासदान और एक मौडल की लव स्टोरी है ड्रामे में सबाकमर मिशाल ताहिर मलिक का किद्दार अदा कर रही है जाहिद एहमद हैदर बख के तोर पर सामने आए जो के खासा पावरफुल करेक्टर था अतिका ओड़ू, रिहान शेख और तीकर अदाकार भी ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल थे ड्रामा सीरियल जिंदगी गुल्दार है एक सोशल रोमान्टिक ड्रामा था इस ड्रामे में आप देखेंगे कि क्यों कुछ लड़किया लड़कों पर भरुसा नहीं करती वो भी उस सूरत में जब इन्हें कभी किसी ने धोका दिया ही ना हो फिर भी ये लड़किया इतना रिजर्व क्यों रहती हैं इसके पीछे कभी कभी पेशिदा कहानिया होती हैं ड्रामा जिंदगी गुल्जार है उमेरा एहमत की तहरीर थी जिसे सुल्ताना सिद्धी की ने डारेक्ट हिया ये ड्रामा 26 एपिसोड्स पर मुश्समिल था हम टीवी ने इसे साल 2013 में आउनियर किया ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल थी सनम सईद, फवाद खान, आईशा उमर, महरीन राहील, शहरियार मुनवर सिद्धी, मन्शा पाशा, सना सरफराज, और वसीम अबास वियर्स ये ड्रामा सीरियल आज भी काफी मकबूल है ड्रामा सीरियल में बुश्रा वियर्स ड्रामा सीरियल में बुश्रा अगरचे उस तरह मकबूल नहीं हुआ था मगर अब ऐसे ड्रामास बनाने की कोशिश की जा रही है इस ड्रामे की कहानी एक ऐसी औरत के गिर्द घूमती है जो एक खुद पसंद मौशरे में आँख खोलती है इसके खाब तो काफी उंचे हैं मगर इसके पर काट दिये जाते हैं ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल है आफान वहीद, एहमद जेब, आईशा खान, फैसिल कुरेशी, मावरा हुसेन, सबा फैसल, सबा हमीद, वसीम अबास ये ड्रामा इसलिए भी इतना यूनिक और इंपॉर्टन है क्योंकि आपको ये स्टार कास्ट दुबारा किसी ड्रामे में देखने को नहीं मिली होगी क्योंकि ये सब इक्टर्स तकरीबन अदाकारी छोड़ चुके हैं बात करते हैं एक और ड्रामा सीरियल प्यारे अफसल की इस ड्रामे को लिखा था पाकिस्तान के नॉमवर राइटर खलील रह्मान कमर ने और ये ड्रामा नदीम बेग ने डारेक्ट किया था ये वही नदीम बेग हैं जिन्होंने मेरे पास तुम हो जैसे ड्रामे की डारेक्शन दी थी ये ड्रामा सीरियल 37 एपिसोद पर मुश्तमिल था ये ड्रामा साल 2014 में A.R.Y. डिजिटल से ऑन एर हुआ इसकी कहानी खासी दिल्चस्त थी आप एक ऐसे घराने के लड़के को देखेंगे जहां लड़की उसे बात करना भी मायूब समचा जाता है तभी ये लड़का काफी मासूम और काफी ज़्यादा जजबाती होता है वगर फिर इसके जिन्दगी में एक लड़की आ ही जाती है और उसे हासिल करने के लिए इस बेचारे को क्या क्या करना पड़ता है मगर फिर भी आखिर में हो जाता है नाकाम ड्रामे की स्टार कास्ट में शामिल है आपको इन सभी ट्रामास में कौन सा ट्रामा सबसे ज़्यादा अच्छा लगा हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएगा